Hi everyone, welcome to delighted lifestyle. आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए मटर मलाई की सब्ज़ी की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही जल्दी बन जाती है एंड बहुत ही बढ़िया लगती है खाने में। तो चलिए चलते हैं हमारे किचन में और बनाते हैं फटाफट से ये टेस्टी टेस्टी सब्ज़ी। मटर मलाई की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने कढ़ाई को गैस पे रखा हुआ है। गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम करा हुआ है और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ लगभग थ्री टेबल स्पून ऑयल। ऑयल को हल्का गर्म होने देंगे और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक तेज पत्ता। साथ में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो लौंग, चार काली मिर्च के दाने और एक छोटी इलायची। तो इन्हें अब हम कुछ सेकंड्स के लिए सौते कर लेंगे। एंड अब हमारे खड़े मसाले भी सिजल होने लग गए हैं। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक बारीक कटा हुआ स्मॉल साइज़ का प्याज। नॉट एग्जैक्टली स्मॉल साइज़ का अनियन, स्मॉल से थोड़ा सा बड़ा अनियन। कप के मेजरमेंट से लेंगे तो वन थर्ड कप बारीक कटा हुआ प्याज। अब प्याज को भी हम मीडियम फ्लेम पे कुछ देर के लिए इसी तरीके से भून लेंगे। बट प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस इसे ट्रांसलूसेंट होने तक ही हमें भूनना है। तो अब हमारा अनियन भी ट्रांसलूसेंट हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर एंड हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर। और अब हम इन्हें हल्का सा भून लेंगे कुछ सेकंड्स के लिए लो फ्लेम पे। और ध्यान रखेंगे कि इसे लो फ्लेम पे ही करना है ताकि जो धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर डाला है वो कुछ भी जले नहीं। अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ टमाटर। कप के मेजरमेंट से वन थर्ड कप बारीक कटा हुआ टमाटर लिया है मैंने। अब हम इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट और इसे अब भूनेंगे इसी तरीके से चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे जब तक कि हमारे टमाटर अच्छी तरीके से पक ना जाए और इनमें से तेल अलग ना होने लग जाए। चूँकि हमने टमाटरों में नमक ऐड किया है तो ये जल्दी गल जाएँगे। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ लगभग एक टेबल स्पून जितना पानी ताकि टमाटर थोड़ा सा और जल्दी गल जाए। और इसे इसी तरीके से चलाते हुए हम भूनेंगे। तो टमाटर अब पक चुके हैं और ऑयल भी सेपरेट होना शुरू हो गया है। तो ज़्यादा टाइम नहीं लगा है, जस्ट दो मिनट के अंदर अंदर हमारे टमाटर पक चुके हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे half teaspoon red chilli powder, half teaspoon garam masala and half teaspoon काली मिर्च पाउडर। मैंने धनिया पाउडर को पहले डाला था, आप चाहें तो इस स्टेज पे भी धनिया पाउडर को डाल सकते हैं। और अब इन सारे मसालों को हम भूनेंगे लगभग एक मिनट तक लो फ्लेम पे। बाकी रेड चिली पाउडर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो सब कुछ अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप मटर। मटर मैंने फ्रोज़न ली है। अगर आप फ्रेश मटर ले रहे हैं तो आप अलग से भी मटर उबाल के इसमें डाल सकते हैं। उसके लिए आप उबलते हुए पानी में दो तीन मिनट तक मटर को उबालें हाई फ्लेम पे। उसके बाद पानी निकाल दें और इसमें हल्की उबली हुई मटर को आप डालें। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ लगभग आधा कप पानी। एक बार मटर को चला लें ताकि पानी मटर के साथ मिक्स हो जाए।
अब हम कढ़ाई को कवर कर देंगे और इसे पकने देंगे लगभग तीन से चार मिनट तक के लिए, ताकि मटर भी अच्छी तरीके से पक जाए और इनके अंदर मसाले भी अच्छी तरीके से पहुँच जाएँ। और ध्यान रखिएगा, इन्हें लो या लो टू मीडियम फ्लेम पे ही पकने देंगे। और आप चाहें तो बीच में आके चेक कर सकते हैं कि आपके मटर कितने पके हैं। अगर नहीं पके हैं और पानी भी कम हो रहा है तो थोड़ा सा पानी आप उसमें और ऐड कर दें और थोड़ी देर इसे और पकाएँ। तो अब चार मिनट हो चुके हैं और मटर भी हमारे अच्छे तरीके से पक चुके हैं। बढ़िया से मसालों का फ्लेवर भी इसके अंदर आ चुका है। तो इसे एक बार चला लेते हैं। एंड अब मैं इसमें ऐड करूँगी कुछ 10 से 12 कैशू नट्स जिनको मैंने फ्राई करके रखा हुआ है पहले से ही।
तो अब इन्हें मिक्स करेंगे सारी चीज़ों के साथ। वेल, अगर आप चाहें तो कैशू नट्स स्किप भी कर सकते हैं बट you know थोड़ी सी बढ़िया लगती है देखने में भी और टेस्ट में भी अच्छी लगती है तो इसलिए इसे मैंने ऐड किया है। तो एट लास्ट अब हम इसमें ऐड करेंगे टू टेबल स्पून मलाई। पहले मैंने एक टेबल स्पून मलाई डाली थी, फिर मैंने दूसरा टेबल स्पून भी मलाई इसमें ऐड कर दी है। तो मलाई को इसमें मिक्स करिए और अब हमारी सब्ज़ी बनके रेडी है, इसे ज़्यादा नहीं पकाना है हमें।
तो अब इसे गर्मा गर्म किसी बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं एंड सर्व करेंगे पराठे, रोटी, चपाती वॉट जिसके साथ भी हमें पसंद है सब्ज़ी लेना।
अब मैं थोड़ी सी मलाई ऊपर से भी डाल देती हूँ अराउंड वन टीस्पून। तो finally it's ready to serve.
Well friends, अगर आप चाहें तो मलाई की जगह क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं, बट you know मलाई सबके घर में ईजिली अवेलेबल हो जाती है, इसीलिए मैंने यहाँ मलाई का यूज़ किया है। तो ट्राई करिए इस रेसिपी को, बहुत ही जल्दी बन जाती है एंड खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो अगर मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ इसे ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करिए। वेल, तब तक के लिए यही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, thanks for watching and giving your precious time.